नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने यूट्यूब परिवार student elite में। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको झारखंड जीके का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक झारखंड की मिट्टियां को क्लियर करवाएंगे, जिसमें हम लोग टॉप 21 प्रश्नों का डिस्कशन करेंगे, जो झारखंड के सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। इस वीडियो में आप लोग शुरू से अंत तक बने रहिएगा, ताकि झारखंड की मिट्टियां से संबंधित जब भी कभी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए तो आप बिल्कुल आसानी से उत्तर, उसका उत्तर कर पाएंगे। चलिए देखते हैं झारखंड की मिट्टियां से संबंधित प्रथम प्रश्न। आइए पहला सवाल देखिए, पहला सवाल क्या कहता है। निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से झारखंड राज्य में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? निर्माण प्रक्रिया की दृष्टि से झारखंड राज्य में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, अवशिष्ट मिट्टी। क्या हो जाएगा? अवशिष्ट मिट्टी। चलिए प्रश्न संख्या दूसरा पे आ जाइए। देखिए दूसरा सवाल क्या है। झारखंड राज्य की मिट्टी को मुख्यतः कितने प्रकारों में वर्गीकृत किया गया? यानी कहने का मतलब है कि झारखंड राज्य की मिट्टी को मुख्यतः कितने भागों में बांटा गया? तो आपका उत्तर जो है यहां हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छह भागों में। कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है झारखंड की मिट्टी को? छह भाग में। अब वह छह भाग कौन-कौन है सुन लीजिए। पहला भाग है लाल मिट्टी। झारखंड राज्य की मिट्टी को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? तो छह भागों में वर्गीकृत किया गया है। पहला है लाल मिट्टी, दूसरा है काली मिट्टी, तीसरा है लेटराइट मिट्टी, चौथा है रेतीली मिट्टी कहिए या बलुई मिट्टी, चौथा रेतीली मिट्टी या बलुई मिट्टी, पांचवा जलोढ़ मिट्टी और छठा जो है वह है अबरक मूलक मिट्टी। क्या है? अबरक मूलक मिट्टी। एक बार फिर से झारखंड की मिट्टी के छठवें प्रकार का हम फिर से विवरण करते हैं। एक है लाल मिट्टी, दूसरा है काली मिट्टी, तीसरा है लेटराइट मिट्टी, चौथा है रेतीली मिट्टी या बलुई मिट्टी उसको कह सकते हैं, पांचवा है जलोढ़ मिट्टी और छठा जो है आपका वह है अबरक मूलक मिट्टी। यानी झारखंड राज्य की मिट्टी को मुख्यतः कितने प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है? तो छह प्रकार में वर्गीकृत किया जाता है। अगला सवाल प्रश्न संख्या तीसरा, झारखंड राज्य की सर्वप्रमुख जो है मिट्टी क्या है? यानी झारखंड राज्य की सर्वप्रमुख मिट्टी कौन है? तो आपका उत्तर जो हो जाएगा वह हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, लाल मिट्टी। झारखंड राज्य की जो है सर्वप्रमुख मिट्टी जो है वह लाल मिट्टी है, क्योंकि यह सभी क्षेत्रों में पाई जाती है। अगला सवाल प्रश्न संख्या चार, झारखंड राज्य में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है?
अब देखिए, झारखंड राज्य में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है, अभी पीछे हमने चर्चा किया, तो आपका इसका भी उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, लाल मिट्टी। क्या हो जाएगा? लाल मिट्टी। झारखंड राज्य में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली मिट्टी कौन है? लाल मिट्टी। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका डी। क्या हो जाएगा? Option number D. चलिए अगले सवाल की ओर आ जाइए। प्रश्न संख्या पांचवा, झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र में मुख्यतः किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है? तो इसका भी उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, लाल मिट्टी। लगभग छोटा नागपुर क्षेत्र में 90% भागों में जो है वह लाल मिट्टी का विस्तार है, लाल मिट्टी पाया जाता है, तो इसलिए पांचवा का उत्तर भी हो जाएगा लाल मिट्टी, ऑप्शन नंबर ए। झारखंड के छोटा नागपुर क्षेत्र में मुख्यतः किस प्रकार का मिट्टी पाया जाता है? तो लाल मिट्टी। अगले सवाल की ओर बढ़ जाइए। प्रश्न संख्या छह, झारखंड राज्य में पाई जाने वाली लाल मिट्टी का रंग लाल होने का प्रमुख कारण क्या है? यानी कहने का मतलब है कि जो लाल मिट्टी है उसका रंग लाल होने का मुख्यतः कारण क्या बनता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मिट्टी में फेरिक ऑक्साइड तथा बॉक्साइट की अधिकता। यानी मिट्टी में फेरिक ऑक्साइड और बॉक्साइट की जब अधिकता होता है तो मिट्टी का रंग कैसा हो जाता है? लाल हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। अगला सवाल, प्रश्न संख्या सातवां, झारखंड राज्य के राजमहल पहाड़ी क्षेत्र में मुख्यतः कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राजमहल पहाड़ी क्षेत्र में जो है झारखंड में, है ना, मुख्यतः है ना काली मिट्टी पाई जाती है। कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल, प्रश्न संख्या आठवां, झारखंड में बेसाल्ट चट्टानों के अपक्षयन से किस प्रकार की मिट्टी का विकास हुआ है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काली मिट्टी। यानी बेसाल्ट चट्टानों के अपक्षयन से किस प्रकार की मिट्टी का विकास हुआ है? तो काली मिट्टी का विकास हुआ है झारखंड में, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल, प्रश्न संख्या नौ, झारखंड राज्य में पाई जाने वाली काली मिट्टी को किस अन्य नाम से जाना जाता है? अब देखिए, काली मिट्टी को जो है अन्य किस नाम से जाना जाता है यह आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रेगुर मिट्टी। क्या हो जाएगा? रेगुर मिट्टी, है ना। काली मिट्टी का अन्य नाम क्या है? रेगुर मिट्टी है, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल आ जाइए, राज्य में उपलब्ध काली मृदा का प्रयोग किस फसल हेतु सर्वाधिक किया जाता है? यानी काली मिट्टी का प्रयोग जो कौन सी फसल उपजाने हेतु सर्वाधिक इस मिट्टी का प्रयोग किया जाता है झारखंड राज्य में? तो आपका उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या? चना। चना की खेती के लिए जो है काली मिट्टी का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है। अगला सवाल, प्रश्न संख्या ग्यारह, झारखंड में पाए जाने वाली लेटराइट मिट्टी में मुख्यतः किस प्रकार की फसल की जाती है? यानी किस प्रकार का फसल जो है उपजाया जाता है लेटराइट मिट्टी में झारखंड राज्य में? तो ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा, चावल का उपज होता है तथा मोटा अनाज का उपज जो है लेटराइट मिट्टी में झारखंड में किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए।
अगला सवाल, प्रश्न संख्या बारह, झारखंड राज्य में पाई जाने वाली लेटराइट मिट्टी के बारे में इनमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है, है ना? कौन सा कथन सत्य नहीं यानी असत्य ढूंढना है। तो इसमें देखिए <clears throat> ऑप्शन नंबर सी जो है आपका असत्य कथन है, सत्य नहीं है, सत्य नहीं है ऑप्शन नंबर सी। बात बाकी सत्य सत्य है, सब सत्य है। यह अत्यंत उपजाऊ मृदा, यह बिल्कुल ही गलत है, है ना? ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, है ना, यही सत्य नहीं है। सत्य कौन कौन है? ए, बी और डी। इस मिट्टी में कंकड़ की अधिकता होती है, बिल्कुल सही है। इस मिट्टी का निर्माण मानसूनी जलवायु की आर्द्रता व स्वच्छता में क्रमिक परिवर्तन के परिणाम स्वरूप हुआ, यह भी सही है। और इस मृदा इस मृदा विकास दक्षिणी पलामू, पश्चिमी रांची व संथाल परगना क्षेत्र में हुआ है, सब सही है। अगर कोई ऑप्शन सत्य नहीं है तो वह अत्यंत उपजाऊ मृदा है। चलिए, तो बारह का ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल, प्रश्न संख्या तेरह, झारखंड के किस क्षेत्र में रेतीली मिट्टी की अधिकता पाई जाती है? रेतीली मिट्टी जिसको हमने बलुई मिट्टी बताया आपको, तो आप तेरह का उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हजारीबाग और धनबाद। झारखंड के किस क्षेत्र में रेतीली मिट्टी की अधिकता पाई जाती है? हजारीबाग और धनबाद के क्षेत्रों में, ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या चौदह, झारखंड राज्य में उपलब्ध जलोढ़ मृदा के संबंध में इनमें से कौन सा कथन असत्य है यानी सत्य नहीं है? चलिए, तो इसका उत्तर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका सी। क्या हो जाएगा? सी। देखिए, इस मिट्टी में कंकड़ की अधिकता होती है, यह जो है बिल्कुल ही असत्य कथन है। बाद बाकी ए, बी और डी जो ऑप्शन है आपका वह बिल्कुल ही सत्य कथन है। तो आपका असत्य कथन कौन था? ऑप्शन नंबर सी। चौदह का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगले सवाल की ओर बढ़ जाते हैं, प्रश्न संख्या पंद्रह, राज्य के किस जिले में अभ्रक मूलक मिट्टी की प्रचुरता है? हमने झारखंड की छह प्रकार की मिट्टी, जिसमें लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, रेतीली मिट्टी जिसको बलुई मिट्टी हमने बोला, जलोढ़ मिट्टी, और एक छठा जो प्रकार हमने बताया था वो अभ्रक मूलक मिट्टी था, उसी के बारे में पूछा जा रहा है। राज्य के किस जिले में अभ्रक मूलक मिट्टी की प्रचुरता है? तो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोडरमा। किस क्षेत्र, किस जिले में? कोडरमा जिले में जो है अभ्रक मूलक मिट्टी जो है वह ज्यादातर पाया जाता है। अगला सवाल, प्रश्न संख्या सोलह, झारखंड राज्य में पाई जाने वाली अभ्रक मूलक मिट्टी के बारे में कौन सा कथन बिल्कुल ही सत्य है? तो आपका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी कथन सत्य है। यानी पहला जो है, इस मिट्टी का रंग हल्का गुलाबी होता है, बिल्कुल सही। अभ्रक मूली, अभ्रक मूलक जो मिट्टी होता है, अभ्रक मूलक, उसका रंग हल्का गुलाबी होता है। जल के अभाव के कारण इस मिट्टी के विस्तार क्षेत्र में समुचित कृषि कार्य करना संभव नहीं हो पाता है।
कुछ स्थानों पर नमी की कमी के कारण इस मिट्टी का रंग पीला हो जाता है। यानी जितना भी कथन दिया गया था सबका सब कथन सत्य है। तो कौन सा कथन सत्य है? सभी कथन सही, ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या सत्रह की ओर बढ़ा जाए। झारखंड राज्य में पाए जाने वाली अपर्दित कगारों वाली मिट्टी के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो आपका उत्तर हो जाएगा, है ना, उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यह अत्यंत उर्वरक मिट्टी, उर्वर नहीं उर्वरक होगा, यहाँ पे मिस्टेक है, टाइपिंग मिस्टेक है। यह अत्यंत उर्वरक मिट्टी है, यही कथन सत्य आपका नहीं है, है ना। यही पूछा गया था कौन सा कथन सत्य नहीं, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल प्रश्न संख्या अठारह, इनमें से कौन सा कथन जो है सत्य है? तो अठारह का उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी, सभी कथन सत्य है। राज्य के पलामू तथा गढ़वा के ऊंचे पठारी भागों में धूसर पीली मिट्टी मिट्टी पाई जाती है, सही है। राज्य के पश्चिमी सिंहभूम के दक्षिणी भाग में धात्विक गुणों से युक्त मिट्टी पाई जाती है, यह भी सही है। पश्चिमी सिंहभूम के कुछ भागों तथा सरायकेला क्षेत्र में विषम जातीय मिट्टी पाई जाती है, यह भी सही है। यानी सभी का सभी कथन सही है। Option number D is a better answer, option number D आपका बिल्कुल ही राइट आंसर है। आगे आ जाइए प्रश्न संख्या उन्नीस, झारखंड राज्य में पाई जाने वाली किस मिट्टी का स्थानीय नाम केवाल, चिट्टा, नगरा, हलमाद आदि है? किसका स्थानीय नाम है, कौन से मिट्टी का यह सब स्थानीय नाम है? तो इसका उत्तर जो हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चिकनी मिट्टी का स्थानीय नाम है केवाली मिट्टी, चिट्टा मिट्टी, नगरा मिट्टी, हलमाद मिट्टी, यानी ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न संख्या बीस, झारखंड राज्य में पाए जाने वाले किस मिट्टी का स्थानीय नाम खर, खिरसी, चरका, लोबो, आराहासा आदि है? तो इसका उत्तर जो होगा वह हो जाएगा दोमट मिट्टी, ऑप्शन नंबर बी, दोमट मिट्टी का जो है स्थानीय नाम है ये सब नाम खेरसी, चरका, लोबो, आरहासा सब उसका जो है क्षेत्रीय नाम है। प्रश्न संख्या इक्कीस, यह आपका आखिरी सवाल है झारखंड की मिट्टी से संबंधित। झारखंड राज्य में पाई जाने वाली किस गोरिस मिट्टी का स्थानीय नाम बाला, जारिया, गिटाल हासा आदि है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बलुई एवं दोमट मिट्टी। बलुई दोमट मिट्टी का जो स्थानीय नाम है वही है उसका स्थानीय नाम, है ना। क्या क्या है? <clears throat> बाला, जारिया और गिटाल हासा आदि। तो यह था आपका झारखंड की मिट्टियों से संबंधित महत्वपूर्ण इक्कीस सवाल जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। उम्मीद करते हैं अगर आप इस वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहे होंगे तो आज के बाद जब भी कभी झारखंड की मिट्टी से संबंधित अगर आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे तो बिल्कुल आसानी से आप उसका उत्तर कर दीजिएगा। हाँ, जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि जब भी इस प्रकार का वीडियो हम लोग के द्वारा अपलोड, अपलोड किया जाए तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पर पहुंच जाए। और वीडियो को तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और दोस्तों और अपने भाई बहनों में शेयर करना भी ना भूलें। हाँ ना, वीडियो को फटाफट सभी लोग शेयर कर दीजिए। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।